हेलो गाई इस आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जोमारा Samsung Galaxy A25 5G Phone जो Samsung Galaxy A25 5G Phone की साइटिंग्स पे जाकर जोमारे फॉन में data warning limit है तो data warning की limit को आफ set कैसे कर सकते हैं Samsung Galaxy A25 5G Phone में और कैसे अपने फॉन में data warning limit को आफ set कर सकते हैं Samsung Galaxy phone में तो आज हम बताने वाले हैं कि data warning limit को आफ set कैसे कर सकते हैं और कैसे warning limit को set करें तो simply आपके जो icons हैं आपके phone में कुछ इस तरीके से शो हो रहा हैं तो simply आपको swipe करना है swipe करते हो आइकन से उपन हो जाएंगे सिंपली आपको इस में से जाना होगा settings आइकन पर क्लिक करते ही phone की setting से open हो जाएगी जिसके जरीए warning limit को आप set कर सकते हैं तो इसके लिए आपको जाना होगा connection settings पर connection settings पर जाका जो भी आप warning limit को set करना चाहते हैं तो कर सकते हैं तो देख सकते हैं इस पर tap करना और ब तर सेठ करना चाहते हैं कि जो भी warning limit चाहते हैं तो कर कर देना लिक सेत करना चाहते हैं तो कर पाएंगे simply इस पर time करना के सबखprofit माषण पर जाएगी सब्सक्रायाइब यहां से new limit यानि unlimited भी आप set कर सकते हैं और ok करते ही जो भी आपके फोन में data warning की limit है आपके phone में set हो जाएगी और save करते ही आप इसका use भी कर सकते हैं अपने Samsung Galaxy A25 5G phone में तो इस तरह से data warning limit को set कर सकते हैं अपने Samsung Galaxy A25 5G phone में तो आपको वीडियो अच्छे लिए तो लाइक करें subscribe करें और साथ महीं बैल आइकन दवाने ना भूलें thank you next video के लिए इंतिजार करें और वीडियो उसको share करें thank you वीडियो लिए लिए दो